हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल सेल्फ में टुटोरियल आज आप इस वीडियो में देखेंगे बी एच यू इवीटी बीड इंट्रांस एक्जाम 2018 का कोश्चन पेपर विथ आंसर की और इसमें आंसर सेक्षन ए और सेक्षन बी दोनों का दिया गया है तो एक बार आ इसके पहले के एक वीडियो में भी मैं इसका आंसर की डाली हूं बीढ साइन्स बी एच यू का कोश्चन पेपर विथ आंसर और इसमें जो आंसर है वो मेरे द्वारा प्रॉफ attendance किया गया और उसमें सेक्षन A और section B दोनों का answer डालोंगी और यह answer जो होगा मेरे द्वारा नहीं बल्कि BHU के द्वारा जारी किया गया original answer की है उसी से इसमे answer complete किया गया है यदि इसमें किसी परकार का claim हो या किसी परकार की सिकायत या problem हो तो यह आप मेरे से कोई question नहीं कर सकते यूगी इसमें answer मेरे द्वारा नहीं बलकि BHU के original answer के base पर इसमें answer किया गया है और इसमें section A और section B का भी answer है पुराने वाले वीडियो में सिर्फ section A का answer था जो मेरे द्वारा दिया गया था एक दू question उसमें confusion भी था तो चलिए आप देख लीजिए बहुत सारे विद्धार्थियों ने कहा कि आप section B का भी answer कीजिए इसलिए मैं section B का भी answer लेकर आई हूँ मैं इसमें बता दू कि इसमें total B8 का अगर जो नए विद्धार्थी question paper को देख रहे हैं उनको लिए उनको बता दू यह बीएड है जो बीएच्व में इउ इटी इंट्रांस एक्जाम के नाम से लिया जाता है और बीएड साइंस के नाम से लिया जाता है तो इसमें total question होते हैं 100 और यह full marks होता है 300 और time होता है धाई hours धाई घंटे इसमें पूरे question को two section में बाट आ गया section A और section B section A में 30 question and section B में 70 questions होते हैं इसमें negative marking होते हैं और objective questions हैं सारे objective questions हैं आप्सक्राइब मैं तोड़ा आगे बढ़ती हूं section A section A में देख लिजीं question और यह सारे question जो है बस मैं एक माध्यम हूँ, जो आपको दिखा रही हूँ, बता रही हूँ. इसी question number 9, का answer होगा 2, question number 10 का 3, 11 का 3, 12 का 4, 13 का 4 ही होगा, देख लिजी इसमें नहीं डाला गया है, लेकिन answer, 4 होगा, 14 का 3, 15, 2, 16, 3, 17, 2, 18, मैं एक बार फिर से आपको बता दू, कि यदि आप देख रहे हैं, तो section A का answer मैं पहले भी upload कर चुकी हूँ, और इसमें मैं section B का भी answer upload करूँगी, section B का भी answer upload करूँगी, और जिसमें जो answer होगा, वो B.H.U. के द्वारा जारी किया गया answer है, मेरे द्वारा दिया गया नहीं, मैं बिल्किल बस आपको वीडियो दे रही हूँ, मैं एक माध्या हो, 24 का 4 होगा, 25 का 2, 26 का 3, 27 का 2, 28 का 3, 29 का 3, 30 का 4, मैं आ गई हूँ, अब section B में, यानि section B है ये, B.H.U. U.E.T. B.E.D. Science Intranse Exam, section B का answer की, इसमें answer यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, और एक बार फिर से मैं बता दूँ कि ये answer मेरे द्वारा नहीं, बलकि B.H.U. के द्वारा जारी किया गया, answer से लिया गया है, और इसमें बस मैं एक माध है, जो आपको मैं दिखा रही हूँ, आपको बता रही हूँ, आपको वीडियो प्रवाइड कर रही हूँ, लेकिन answer में, अगर किसी परकार का आपको claim हो, या कोई आपको confusion हो, तो आप मेरे से ये नहीं पूछ सकते कि ऐसा क्यूं है, क्योंकि एक दो question में मैं तो खुद confusion हूँ, लेकिन मैं क्या कर सकते हूँ, क्योंकि ये तो answer B.H.U. द्वारा जारी किया गया है, 39 नमबर question, 49, 49 का 2 है, पूरे question आप देखने की कुशिश कीजिएगा, 41 का 3, 42, 43 है, 44 का 2, 45, 46, 47 है, 47 का 3, इसका answer जो है, देख लीजिए, question के सामने ही answer किया हुआ है, 52 का answer होगा, 2, 53, 54, 55, 56, 53, 57, 58 का 1, 59 का 2, 60, देख लीजिए, question जो इस्टार्ट है, वो जिलोजी से है, एक पात मैं और बता दू, यह B.E.E.D. में जो एक्जाम होते हैं, B.E.C.U. के लिए, उसमें science subject में, पूरे paper एक साथ ही होते है, बसर, यह सिर्फ math को छोड़ कर, इसमें physics, chemistry, geology, बोटनी, इस साल से तो computer भी add किया हुआ है, computer, यह सारे question, सारे paper के एक साथ science के exam करके, B.E.E.D. का exam होता है, 64, यह साथ है, अजया है, इदर, भी एक chemistry आगया, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 3, 76, 3, 77, 2, 78, 4, 79, 1, 80, 3, 81, 2, 82, 2, 83, 1, 84, 84, 85, 1, 86, 1, 87, 2, 88, 89, 4, 90, 3, 91, 4, 92, 1, 93, 2, 94, 3, 95, 1, 96, 2, 97, 2, 98, 98, 1, 99, 100, 3, आप देख लिए पूरे 100 कोश्चन, वीथ आंसर, एक बार फिर से मैं आपको बता दू, यह आंसर जो है, बीए चिव के ओरिजनल आंसर की से लिया गया है, यह मेरे दुवारा नहीं, आपको यह वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो, जादा से जादा लाइक किजिए, सेर कीजिए और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने की है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ओके थैंक यू